Hello friends, welcome to my YouTube channel SSC EXAMHACK। आज इस video में हम जो हमारा GEOGRAPHY का लास्ट video था Earth Weather and Climate, उसका सेकंड पार्ट को कवर करेंगे। जैसे कि लास्ट video में हमने प्राइमरी विंड्स के बारे में पढ़ लिया था। प्राइमरी विंड्स क्या होती हैं? ये ऐसी विंड्स होती हैं जो परमानेंट रहती है, यानी जो पूरे साल भर चलती हैं। जैसे मैंने इसमें आपको ट्रेड विंड्स बताया था, वेस्टर्ली विंड्स बताया था, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा फिनोमेना है जो अर्थ की रोटेशन की वजह से कंटिन्यूस चलता रहता है। हम जो सेकेंडरी विंड्स पढ़ते हैं ना, ये सेकेंडरी विंड्स होती हैं, ये परमानेंट नेचर की नहीं होती, मतलब ये साल भर नहीं चलती, ये किसी सीजन्स में चलती है, ठीक है। तो इसे एग्जाम्पल सबसे अच्छा आप ले सकते हैं मानसून विंड। जैसे आपको पता है ना कि हमारा जो मानसून रहता है वो जो हमारा जून में, मिड मई में और जून में स्टार्ट होता है, जो हमारे इंडियन कॉन्टिनेंट में बारिश करता है। तो ये एक एग्जाम्पल होता है सेकेंडरी विंड्स का, ठीक है। तो आप सेकेंडरी विंड्स में आप एक एग्जाम्पल याद कर सकते हैं मानसून विंड्स। बात करते हैं टर्सरी विंड्स या लोकल विंड्स की। देखिए, परमानेंट प्राइमरी विंड्स के बाद सेकेंडरी विंड्स और सेकेंडरी विंड्स का टर्सरी विंड्स भी होता है। तो ये जो टर्सरी विंड्स होती हैं ये क्या होती है, ये किसी पर्टिकुलर प्लेस में टाइम टू टाइम ये विंड्स चलती हैं। तो इनके ना वैसे बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में डिफरेंट डिफरेंट नाम है। जो मैंने आपको यहाँ पर ये पाँच छह नाम लिखे हैं, ये इसलिए लिखे हैं क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, आ सकते हैं, ठीक है। तो हम इसको डिस्कस करते हैं क्या क्या है। देखिए, एक विंड है चिनूक, इसको स्नो विंड ईटर के नाम से जाना जाता है। ये एक वार्म विंड होती है और ये रॉकीज यूएसए और कनाडा में ये विंड चलती है। तो ये जो जो मैं विंड्स बता रहा हूँ ना, आप ये याद कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये प्रीवियस ईयर में भी आए हुए हैं, ठीक है। फिर है फोहेन, एक वार्म विंड है जो एल्प्स और यूरोप में पाई जाती है। सिरोको, ये एक हॉट विंड है जो नॉर्थ अफ्रीका में पाई जाती है। ब्लिजार्ड, ब्लिजार्ड एक होता है बर्फीला तूफान, इसका मीनिंग भी होता है इंग्लिश में। ये कोल्ड विंड होती है जो साइबेरिया और कनाडा में मिलती है। काल वैसाखी विंड है, हॉट विंड होती है, नॉर्थ इंडिया में ये विंड पाई जाती है। मिस्ट्रल बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत एग्जाम में पूछा गया। मिस्ट्रल विंड कोल्ड होती है और ये फ्रांस में पाई जाती है। तो ये कुछ लोकल विंड्स है। लोकल विंड्स का मतलब ये किसी प्लेस या कंट्री में ये विंड पाई जाती है, वहां इसके लोकल नाम जान से इन्हें बोला जाता है, ठीक है। तो लोकल विंड्स हैं और भी हैं, मेरे हिसाब से ये ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये छह सात, तो ये मैंने आपके लिए लिख के इस स्लाइड में डाला है। अब पढ़ते हैं हम जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दो इंपॉर्टेंट फिनोमेना है। देखिए साइक्लोन, साइक्लोन क्या होता है? साइक्लोन एक फिनोमेना है विंड फ्लोइंग का, जिसमें क्या होता है, एक लो प्रेशर बेल्ट होता है सेंटर में, ठीक है। और आपको पता है जो विंड होती है वो हमेशा हायर टू लो प्रेशर की तरफ ट्रेवल करती है। तो साइक्लोन जैसे आपने देखा ना, कभी-कभी वो ऐसे गोल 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 घूमता हुआ विंड का बवंडर जिसको बोलते हैं, ये साइक्लोन बवंडर टाइप का ही होता है। तो जो साइक्लोन भी हम ना दो टाइप के होते हैं, ट्रॉपिकल साइक्लोन, टेम्परेट साइक्लोन, ये हम आगे डिस्कस करेंगे। उसके बाद देखिए साइक्लोन में क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू पहले मैं बताता हूँ। देखिए देखिए सबसे पहले साइक्लोन की डायरेक्शन कैसी होती है, मतलब जो विंड फ्लो करते हैं ना वो क्लॉकवाइज घूमती है, एंटी क्लॉकवाइज घूमती है, इस पे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो वो आपको याद करना है। तो चलो डिस्कस करते हैं। देखिए सबसे पहले तो ये मैंने आपको बता ही दिया कि इनका जो सेंटर होता है लो प्रेशर का होता है और इनके चारों तरफ जो विंड्स होती है वो अंदर की तरफ, तरफ आती है, क्योंकि बाहर हाई प्रेशर का होता है तो ये लो प्रेशर की तरफ आती है, ठीक है। उसके बाद ये जो इंपॉर्टेंट है कि ये जो विंड है ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन घूमती है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। एंटी क्लॉकवाइज मतलब जैसे घड़ी हम हमारी घड़ी ऐसे चलती है ना ऐसे करके, तो ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज मतलब ऐसे घूमेगी। जैसे इस वाले चित्र में देखा ना ये, तो ये आप लगा लो कि ये नॉर्थ हेमिस्फीयर में ये साइक्लोन प्रोड्यूस हुआ हुआ है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछ सकता है कि जो साइक्लोन की जो डायरेक्शन है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वो, वो कैसी है, ठीक है। तो आप लगाएंगे जो साइक्लोन है उसकी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज होती है, और इसका उल्टा अगर सदर्न हाउस हेमिस्फीयर में ट्रेवल करेगा साइक्लोन तो ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेगा, यानी ये ऐसे चलेगा सदर्न हेमिस्फीयर में। देखिए साइक्लोन दो टाइप के होते हैं, ट्रॉपिकल साइक्लोन और टेम्परेट साइक्लोन, ठीक है। अब जो इसको डिवाइड किया गया है ट्रॉपिकल और टेम्परेट साइक्लोन में, वो डिवाइड किया गया है ये किस एरिया में ये साइक्लोन आते हैं। तो सबसे पहले आपको ट्रॉपिकल जोन और टेम्परेट जोन पता होना चाहिए। देखिए ये आपको अर्थ का ग्लोब दिख रहा है, ये जो एरिया है ना इक्वेटर से लेकर 23 ऊपर नीचे 23 one and half tropic of Cancer और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन कैप्रिकॉन के बीच का जो एरिया है ये ट्रॉपिक्स का एरिया कहा जाता है। तो ये जो आपका ट्रॉपिकल साइक्लोन होगा ये आपके इसी एरिया में आता है। उसके बाद पोलर रीजन और ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बीच का जो एरिया होता है ये टेम्परेट जोन होता है, ठीक है। तो आप समझ लीजिए जो ट्रॉपिकल साइक्लोन होगा वो आपका इस एरिया में आएगा और जो जो टेम्परेट साइक्लोन होगा वो आपका इस एरिया में आएगा, ठीक है। अभी इनके बारे में कुछ कुछ चीजें देखिए लिख रखी है, क्या लिखा हुआ है। एक तो आपको ट्रॉपिकल का जो डायरेक्शन बता रखा है कि वो किस एरिया में प्रोड्यूस होते हैं, तो ये 8 टू 20 डिग्री नॉर्थ और साउथ दोनों में होते हैं, बस ये 0 टू 8 डिग्री वाले में प्रोड्यूस नहीं होते हैं क्योंकि यहाँ पर कोई कोरियोलिस फोर्स प्रोड्यूस नहीं होता है। इनका आपको बता दिया 30 to 65 north and south दोनों में प्रोड्यूस होते हैं।
उसके बाद ये ईस्ट टू वेस्ट ट्रेवल करते हैं और ये वेस्ट टू ईस्ट ट्रेवल करते हैं इन वेस्टर्ली विंड बेल्ट। जो ट्रॉपिकल साइक्लोन होते हैं उनका जो डायमीटर होता है कम होता है, मतलब बहुत ज्यादा बड़े नहीं होते, लेकिन जो टेम्परेट साइक्लोन्स होते हैं बहुत बड़े होते हैं। इनका मतलब जो डायमीटर लगा लोगे, जैसे अगर ये ऐसा घूम रहा है ना, तो आप ये लगा लो ये कितना बड़ा होगा, 300 टू 1500 किलोमीटर तक का इनका डायमीटर होता है टेम्परेट का। और ये नॉन फ्रंटल इन नेचर होते हैं, these are in frontal in nature, ठीक है। उसके बाद ये जो ट्रॉपिकल साइक्लोन होते हैं ये ओशंस के ऊपर ही बनते हैं सबसे पहले, लेकिन ये जो है ना टेम्परेट साइक्लोन्स, ये आपके कॉन्टिनेंट पे भी बन सकते हैं और ओशंस पे भी बन सकते हैं। जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स होते हैं हमेशा समर, जब गर्मियों का मौसम तभी आते हैं। जो टेम्परेट होते हैं ये आपके समर में भी बनते हैं और विंटर में भी बनते हैं, ठीक है। उसके बाद इसकी कोई डेफिनेट लाइफ साइकिल नहीं होती है, मतलब ये ऐसा नहीं है कि इसी टाइम पे फॉर्म होगा, और ये कभी भी इजिली गायब भी हो जाते हैं। लेकिन जो ये होते हैं ना आपके टेम्परेट वाले, इसको जाने में बहुत टाइम लगता है और इसका एक लाइफ साइकिल होती है, मतलब इसका एक ड्यूरेशन होता है कि इस टाइम पे ये साइक्लोन बनेगा। तो ये आपको main tropical cyclone temperate cyclone का डिफरेंस बता। देखिए इतना इतने क्वेश्चन कभी एसएससी के एग्जाम में आए हैं नहीं इनके डिफरेंस के बारे में, थोड़ा नॉलेज के लिए आपको पता होना चाहिए, तो आप ये पढ़ लेना। एंटी साइक्लोन भी देखिए, जैसे साइक्लोन है वैसे एंटी साइक्लोन होता है। देखिए साइक्लोन और एंटी साइक्लोन का आपसे मतलब डिफरेंट भी पूछ सकता है कि किसमें लो प्रेशर बेल्ट अंदर होता है, किसमें हाई प्रेशर बेल्ट अंदर होता है। तो एंटी साइक्लोन में क्या डिफरेंस होता है, जो एंटी साइक्लोन में अंदर एक हाई प्रेशर बेल्ट होता है, ठीक है, और बाहर की तरफ लो होगा, तो हाई से लो की तरफ ट्रेवल करती है ना जो भी एयर होती है, तो ये इसीलिए जो इनकी डायरेक्शन होती है ये कैसा होगा, ये बाहर ऐसे बाहर की तरफ आ रहा होगा ये साइक्लोन, ठीक है। ये आपका कैसे, जैसे मैंने बताया ना आपको, तो ये ऐसे से यहाँ से जो विंड होगी बाहर की तरफ ट्रेवल कर रही होगी, किसमें, एंटी साइक्लोन में, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि अंदर हाईएस्ट एयर प्रेशर होता है, बाहर लोएस्ट होता है, और इसकी डायरेक्शन भी पूछी गई है एग्जाम में, तो ये आपको पता होना चाहिए कि जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में इसकी डायरेक्शन क्लॉकवाइज होती है और सदर्न हेमिस्फीयर में इसकी डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज है, मतलब ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं बिल्कुल, तभी तो इसका नाम एंटी साइक्लोन है, ठीक है। उसके बाद ना जो एंटी साइक्लोन होता है इसमें अधिकतर टाइम ना इसमें कोई बारिश वारिश नहीं होती, जब एंटी साइक्लोन आते हैं तो कोई बारिश वारिश नहीं होते, और इसी रीजन से इसे हम वेदरलेस फिनोमिना भी कहते हैं, किसे, एंटी साइक्लोन को। तो मैं मुझे अब ये बताना है आपको कि साइक्लोन और एंटी साइक्लोन में आप मेनली डायरेक्शंस वगैरह याद कर लेना कि किस हेमिस्फीयर में कैसे डायरेक्शन होती है और जो लो और हाई प्रेशर कहाँ पर होता है, ठीक है।
देखिए उसके बाद आता है HUMIDTY. HUMIDTY अगर आपको आसान शब्दों में समझनी है तो आप ये लगा लीजिए कि हवा में कितना पानी की मात्रा प्रेजेंट है। जैसे कहते हैं ना कि मुंबई में HUMIDTY बहुत ज़्यादा है, तो इसका मतलब क्या होगा, जो हवा होगी ना वहाँ की, उसमें वाटर वेपर्स बहुत ज़्यादा प्रेजेंट होता है। तो देखिए इसकी डेफिनेशन जैसे कि लिखा है इसमें, humidity of air refers to the content of water vapours present in the air at a particular time and place. मतलब किसी जगह और समय में कितने वाटर वेपर की मात्रा हवा में प्रेजेंट है उसे हम HUMIDTY कहते हैं। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि it can be measured by hygrometer. ये एक डिवाइस है जिससे हम HUMIDTY को मेजर कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट है, डिवाइसेज मेजरमेंट के बहुत बार पूछे जाते हैं, तो ये आप याद कर लेना। इसके साथ पे एक और इंस्ट्रूमेंट है स्लिंग साइक्रोमीटर, ये भी इंपॉर्टेंट है, इससे भी आप क्या मेजर कर सकते हैं, HUMIDTY मेजर कर सकते हैं। क्या, स्लिंग साइक्रोमीटर। ये दो डिवाइसेस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। उसके बाद पूछ सकता है, ये चार पांच टर्म्स हैं HUMIDTY से रिलेटेड, इनके डेफिनेशंस आपको दे सकता है, पूछ सकता है कि इसमें से ये कौन सी HUMIDTY है। तो देखिए पहले पढ़ते हैं, पहले होता है HUMIDTY कैपेसिटी। जनरल टर्म है HUMIDTY कैपेसिटी, इसमें कुछ आपका कोई फिक्स आपको कुछ लेना नहीं है। ये क्या कहता है कि capacity of air of certain volume at a certain temperature to retain maximum amount of moisture. मतलब ये कहता है कि किसी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे एक गैस कितना ज्यादा मॉइस्चर रख सकती है अपने अंदर, उसे HUMIDTY कैपेसिटी कहते हैं। फिर आता है एब्सोल्यूट HUMIDTY. एब्सोल्यूट HUMIDTY कहता है कि जो मॉइस्चर का कितना total weight per volume of air at definite temperature is called absolute humidity. मतलब कि एक मॉइस्चर का जो total weight per volume of air एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में जो रख सकती है एयर, उसे हम एब्सोल्यूट HUMIDTY कहते हैं। थर्ड आता है स्पेसिफिक HUMIDTY. स्पेसिफिक HUMIDTY एक जैसे कहते हैं ना स्पेसिफिक, मतलब इसको अगर डिफाइन करना है तो आपको फिक्स डाटा लेना है, मतलब आपको किसी फिक्स अमाउंट में गैस को लेना है या अमाउंट ऑफ किलोग्राम, या आपको जो एयर है वो फिक्स लेनी है, तब उससे इस, आप स्पेसिफिक HUMIDTY मेजर कर पाएंगे। ये बहुत ही स्पेसिफिक टर्म है। तो क्या कहता है देखिए, mass of water vapour in grams contain in a kilogram of air, it represent the actual quantity of moisture present in the definite amount of air. मतलब अगर आपको स्पेसिफिक HUMIDTY किसी की जाननी है तो आपको उसके लिए एक किलोग्राम एयर में आप देखेंगे कि कितने ग्राम वाटर वेपर प्रेजेंट है, वो आपका आएगा स्पेसिफिक HUMIDTY. ठीक है, तो स्पेसिफिक है क्यों, देखिए जो आपका एयर है आपको एक किलोग्राम ही इसमें आपको एयर में मेजर करना है। फिर आता है रिलेटिव HUMIDTY. देखिए ये एक रेशियो है, ऐसा ना एक क्वेश्चन पूछा गया है कि रिलेटिव HUMIDTY की यूनिट क्या होती है, तो इसकी कोई यूनिट नहीं होगी। क्यों? क्योंकि देखिए ऊपर भी एब्सोल्यूट HUMIDTY है, नीचे भी HUMIDTY कैपेसिटी है, तो ये दोनों एक दूसरे कट जाएंगे। तो ये एक ना क्वेश्चन आया हुआ है पुराने पेपर में कि रिलेटिव HUMIDTY की यूनिट क्या है, तो इसकी कोई यूनिट नहीं होगी। ठीक है, तो इसका क्या है relative humidity, it is the ratio of amount of water vapour actually present in air having definite volume and temperature. ठीक है, और ये किस दोनों का रेशियो है, एब्सोल्यूट HUMIDTY और HUMIDTY कैपेसिटी, मतलब इन दोनों का अगर हम रेशियो निकालेंगे तो उससे हम रिलेटिव HUMIDTY निकाल लेंगे। ये HUMIDTY काफी इंपॉर्टेंट है, दो तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं पहले, इसलिए इसको थोड़ा आप केयरफुली पढ़ लेना। कंडेंसेशन एंड इट्स फॉर्म, देखिए इसके बाद हम पढ़ते हैं कंडेंसेशन। कंडेंसेशन का मतलब क्या होता है, अगर आपको सिंपल टर्म में समझाऊं तो अगर जो आपने अभी तक पढ़ा HUMIDTY की जो हमारी गैस है उसमें वाटर वेपर्स प्रेजेंट होते हैं, तो जो हमारे एयर में जो वाटर वेपर प्रेजेंट है ना, तो वो लिक्विड या सॉलिड, मतलब जैसे बारिश के फॉर्म में भी आ सकता है या सॉलिड जैसे कभी बर्फ वगैरह। तो कंडेंसेशन एक जनरल मतलब है कि जो भी आपके एयर में वाटर वेपर प्रेजेंट है वो अपनी फॉर्म या फेज को चेंज कर दे, ठीक है। अब देखिए सबसे पहला जो इसमें टर्म है हम ड्यू पॉइंट। ड्यू पॉइंट को हम कैसे समझेंगे? देखिए कोई भी गैस अगर अपनी हंड्रेड परसेंट HUMIDTY कैपेसिटी को पा लेता है, कहने का मतलब जैसे एक पतीला है, अब पतीले में मान लो दो गिलास पानी जाएगा, पानी यहाँ पर आप वाटर वेपर समझ लीजिए, पतीला आपका एयर, तो जब दो पतीले दो गिलास आपने पानी डाल दिया, उसके बाद अगर आप और डालेंगे तो वो पानी नहीं लेगा ना, तो उसको कहते हैं कंप्लीटली सैचुरेट हो गया, मतलब जितनी उसके अंदर में वाटर वेपर आना था उतना एयर के अंदर वाटर वेपर प्रेजेंट है। तो उस टेम्परेचर पे जिस पे उसने अपनी हंड्रेड परसेंट HUMIDTY की कैपेसिटी को पा लिया है उसे हम ड्यू पॉइंट कहेंगे, ठीक है। उसके बाद ये कह रहा है अगला, जो कंडेंसेशन में जो गैसेस में जो वाटर वेपर होता है वो अपना एक जो फेज होता है, जैसे गैसेस से वो लिक्विड फेज में या गैस से डायरेक्ट सॉलिड में चेंज हो जाता है। ये जो कंडेंसेशन का जो पूरा प्रोसेस होता है वो किस पे डिपेंड करता है, वो relative humidity of of air पे डिपेंड करता है। अगर पूछ ले कि कंडेंसेशन किस पे डिपेंड करता है तो आप लगाएंगे answer relative humidity of the air पे आपका कंडेंसेशन डिपेंड करता है। फिर है स्मोक। देखिए स्मोक का मतलब क्या होता है, स्मोक प्लस फोग। ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है कि स्मोक में क्या होता है, तो आपको आंसर लगाना है स्मोक प्लस फोग। इसमें क्या होता है, फॉग जिसे जिसे हम हिंदी में धुंध कहते हैं, अगर फॉग में बहुत सारा पॉल्यूशन मतलब स्मोक हो तो जो फिनोमेना होता है उसे हम कहते हैं स्मोक, ठीक है। अगला है फॉग। फॉग का मतलब क्या होता है, देखिए फॉग में क्या होता है, जो ड्रॉपलेट्स होते हैं ना वाटर की, वो अर्थ के लोअर लेयर में वो सस्पेंड हो जाती है या कंडेंस हो जाती है, तो इस वजह से आपकी जो विजिबिलिटी होती है वो कम हो जाती है। और जो इंटरनेशनली ऐसा माना जाता है कि अगर विजिबिलिटी एक किलोमीटर से कम है तो वो एक फॉग या धुंध के रूप में माना जाएगा। तो जो हम धुंध कहते हैं ना वो भी एक फॉर्म ऑफ प्रेसिपिटेशन ही है। हेज क्या होता है, देखिए हेज में क्या होता है, जो वाटर पार्टिकल्स होते हैं वो अर्थ में ही, वो जो अर्थ के एटमॉस्फेयर में कंडेंस हो जाते हैं और जो विजिबिलिटी होती है वो वन से टू किलोमीटर के बीच में लाई करती है। तो ये हेज भी एक टाइप का फॉग ही होता है।
अगला टर्म आता है फ्रॉस्ट। देखिए फ्रॉस्ट क्या होता है, जब जो एक मॉइस्चर होता है ना वाटर का, वाटर का जो मॉइस्चर होता है वो डायरेक्टली ग्राउंड सरफेस पे कंडेंस हो जाए, आइस के फॉर्म में कंडेंस हो जाए, तो उसे हम कहते हैं फ्रॉस्ट, ठीक है। तो इसमें आपको मतलब कह सकते हैं कि इस जो कंडेंसेशन में आपकी जो वाटर वेपर्स हैं वो डायरेक्टली गैस से सॉलिड फॉर्म में चेंज हो जाते हैं। तो ये कंडेंसेशन के फॉर्म, फॉर्म्स हैं, इन पे क्वेश्चन आता है तो इम्पोर्टेंट है। उसके बाद हम देखते हैं, देखिए रेनफॉल, जो हमने प्रीवियस स्लाइड में जो हमने कंडेंसेशन के फिनोमेना पढ़े जैसे फॉग, फ्रॉस्ट, ये सब, उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट है RAIN, क्योंकि रेनफॉल में ही 90% जो वाटर वेपर होता है वो RAIN की फॉर्म में ही धरती पे वापस आता है। तो रेनफॉल के बहुत डिफरेंट डिफरेंट मतलब थ्री इंपॉर्टेंट टाइप के रेनफॉल होते हैं, कन्वेक्शनल, ओरोग्राफिक और फ्रंटल रेनफॉल, जिसे हम साइक्लोनिक रेनफॉल भी बोलते हैं। तो चलो इनके एक एक करके देख लेते हैं। ये कन्वेक्शनल रेनफॉल क्या होती है, जो हमने पढ़ी होती है आज तक कि ये कन्वेक्शनल रेनफॉल में क्या होता है, जो कोई भी वाटर बॉडी होता है उसमें से सनलाइट की वजह से इवेपोरेशन से पानी ऊपर की फॉर्म में जाता है, वहां क्लाउड की फॉर्म लेता है और वहां से फिर बारिश आती है, ठीक है। तो ये वही है जो हमने पढ़ा हुआ है कि इसमें जो रेनफॉल का जो मेन रीजन होता है वो होता है सूरज की रोशनी या उसकी हीट, ठीक है। उसके बाद इसमें जो फॉर्म क्लाउड जो इसमें बनते हैं वो होते हैं क्यूमुलोनिम्बस CLOUDS, ठीक है। तो ये आपको जानना है और याद भी रखना है, क्यों? क्योंकि जो क्यूमुलोनिम्बस CLOUDS होते हैं वो RAIN प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। मतलब सारे बादल बारिश नहीं करते, जैसे आपने देखा होगा ना आसमान में बहुत बार बादल रहते हैं, लेकिन कुछ काले वाले ही तो बादल होते हैं जो बारिश करते हैं। तो जो काले वाले बादल आपने पढ़े वो होते हैं आपके क्यूमुलोनिम्बस। ये एग्जाम में पूछा गया है कि इस ऐसे आपको दे दिए चार टाइप के क्लाउड, उसमें से कौन सा क्लाउड बारिश करता है, तो आपको याद रखना है जो क्यूमुलोनिम्बस CLOUDS है ना ये आपके बारिश करते हैं, ठीक है। इसमें से ये चीज इंपॉर्टेंट है। आगे होता है ओरोग्राफिक रेनफॉल। देखिए ओरोग्राफिक रेनफॉल का जो मेन रीजन होता है क्या होता है कि जैसे कोई क्लाउड चल रहे होते हैं ना ऊपर ऊपर हाई लेयर में प्रोड्यूस चल रहे होते हैं, तो उसके सामने में जैसे कोई माउंटेन्स आ गए, ठीक है, तो वो एक टाइप का उसका पाथ को रोक देते हैं ना, वहां पर विंड्स वगैरह वो जो माउंटेन है वो रोक देता है। तो जो ऐसे मतलब माउंटेन्स की वजह से जो बारिश होती है उन्हें हम ओरोग्राफिक रेनफॉल कहते हैं। देखिए इस टाइप के रेनफॉल में दो, जहां जिस माउंटेन की वजह से वो बारिश हो रही है उसमें दो पार्ट्स बन जाते हैं, एक तो होता है विंडवर्ड साइड और एक होता है लीवर्ड साइड। तो जो विंडवर्ड साइड होती है वहां आपकी बहुत ज्यादा बारिश होती है और लीवर्ड साइड जो उसका दूसरा पार्ट होता है वहां बिल्कुल भी बारिश नहीं हो पाती, ठीक है। अब आपको ये रखना है, ये याद रखना है कि इसमें कौन सा क्लाउड फॉर्म होता है, ठीक है। जो विंडवर्ड साइड होगा वहां आपके क्यूमुलस CLOUDS फॉर्म होते हैं, ठीक है। तो क्यूमुलस CLOUDS में भी हल्की फुल्की बारिश होती है।
ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि जो आपके विंडवर्ड साइड होंगे वहाँ पर आपके कौन से बादल फॉर्म होंगे, क्यूमुलस CLOUDS फॉर्म होंगे जो आपके बारिश भी करते हैं। जो लीवर्ड साइड होता है जहाँ पर कोई भी बारिश नहीं होती वहाँ कौन से CLOUDS फॉर्म करेंगे, वहाँ फॉर्म करेंगे स्ट्राटस क्लाउड। और जो स्ट्राटस क्लाउड होते हैं ना ये बारिश नहीं करते हैं, तो यहाँ पर क्लियर वेदर रहेगा। तो ये भी आपको दो टाइप के CLOUDS पता लग गए। नेक्स्ट है फ्रंटल और साइक्लोनिक रेनफॉल। देखिए ये जो रेनफॉल होता है ये मेनली किस एरिया में आता है, जो आपके टेम्परेट साइक्लोन्स होते हैं ना, आपने पढ़ा था जो अर्थ का टेम्परेट वाला जोन होता है, ये रेनफॉल उस वाले एरिया में आता है, ठीक है। उसके बाद इसमें देखिए रीजन क्या होता है कि जैसे साइक्लोन चलता है तो एक तरफ इसमें दो फेज बन जाते हैं, एक तरफ तो कोल्ड एयर का होता है, एक तरफ से वार्म एयर का। तो इस वजह से क्या होता है, टेम्परेचर डिफरेंस आ जाता है और जो वाटर वेपर प्रेजेंट होता है हवा में, क्योंकि आपको पता है जो वाटर कैरिंग कैपेसिटी होती है एयर की वो टेम्परेचर के साथ चेंज होती है, होती है ना। जो आपकी जैसे HUMIDTY होता है, जैसे जैसे बढ़ेगा टेम्परेचर उसकी वाटर कैपेसिटी बढ़ती रहती है। तो ये जब दो अलग अलग एयर इंटरेक्ट करती हैं तो वहां पर उनकी जो कैपेसिटी होती है वाटर की, जिसको हम HUMIDTY कैपेसिटी कहते हैं, वो चेंज हो जाती है और इस वजह से वहां पर बारिश हो जाती है। तो इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है, एक तो एरिया आपको पता होना चाहिए कि ये जो टेम्परेट साइक्लोन्स की वजह से होता है, और इसमें क्या होता है दो फेजेस बन जाते हैं जिसकी वजह से बारिश होती है, ठीक है। उसके बाद आप क्या आते हैं CLOUDS. CLOUDS थोड़े से CLOUDS मैंने आपको पहले रेनफॉल को जब एक्सप्लेन किया तब क्लियर कर दिया था। आ, दो तीन टाइप के थे CLOUDS हैं। CLOUDS एक्चुअली जो CLOUDS के नेम रखे जाते हैं ना, जैसे साइरस, क्यूमुलस, स्ट्रेटस, ये सारे लैटिन नेम्स हैं, ओके। तो देखिए एक साइरस CLOUDS होता है जो कैसे दिखता है, फेदर के जैसे दिखता है, और ये जो CLOUDS होते हैं बहुत हाईली मतलब बहुत ऊंचे CLOUDS होते हैं। क्यूमुलस होता है जो हीप जैसे दिखते हैं, ठीक है, और ये ऐसे इस टाइप के होते हैं, कुछ इस टाइप के होते हैं, पर इनका जो बेस होता है वो फ्लैट होता है। जैसे आपने देखा ना इस टाइप के क्लाउड, ये आपके क्यूमुलस CLOUDS हो जाते हैं। जो स्ट्रेटस CLOUDS होते हैं ये क्या क्या होते हैं आपके नॉर्मल या ऐसे सीड्स के जैसे दिखेंगे आपको। जैसे आपको जब कभी दिखता है ना कि बिल्कुल आसमान क्लियर है, तो उस टाइप के जो CLOUDS होते हैं वो स्ट्रेटस वाले CLOUDS होते हैं। ऑल्टो जो CLOUDS होते हैं ये बहुत हाई, मतलब बहुत ऊंचे CLOUDS होते हैं, बहुत हाई CLOUDS होते हैं और ये भी ज्यादा बारिश नहीं करते। निम्बस मेन होता है क्योंकि जो निम्बस होता है ये RAIN CLOUDS होता है, ठीक है। जैसे क्यूमुलो निम्बस मिल गया तो ये भी RAIN क्लाउड होता है। जो डार्क क्लाउड आपने पढ़े थे ना, डार्क CLOUDS बारिश वाले, वो कौन से होते हैं, क्यूमुलो निम्बस। तो ये कुछ कुछ क्लासिफिकेशंस हैं CLOUDS की, ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो इस video में इतना ही। अब जो इसकी नेक्स्ट video आएगी GEOGRAPHY में, उसमें मैं आपको वेदर और climate से रिलेटेड जो भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो तब तक के लिए video देखने के लिए thank you and all the best.